जैसे कि आप सब ने नोटिस कर लिया होगा कि मैं और हीना आज रेत पे स्ट्रगल कर रहे हैं चलने के लिए कि हम दोनों ने एक बहुत चोटी सी गलती कर ली हीना ने हील पहनी है और मैंने ऐसे शूरू पहना हूँ जो सेंड के लिए साही नहीं है मैं हर बार यह वार्निंग देता हूँ बढ़ बुझ जाता हूँ वेल्कम बैकम करें ड़्यक्तोन गस् केसा डश्gangen माजशे में लोगे टरिवार पहकलर में जिसमित होटाशर पहने हैं चलना नहीं कमेशभर थिल्लायो सब्सक्राइब को भुझ गबाग व्हीं एस को cyniping San Giana के साहीम्ते हैं चुपाटी तो मैं थोड़ा recap दे देता हूँ यहाँ पर है boot house यानि जुतागर जो मेरा last vlog था और यहाँ से नीचे उतर कर आप आ सकते हो गिरगाओ चोपाटी में जो के यह खुब सुरज जेगे है जैसे आप सब जानते में और हिना रहते हैं मुंबे सिटी में और मुंबे में बहुत सारे बीचे से ऐसे खुबतुरत तो यह उनमें से एक बीच है इस बीच का नाम है गिरगाओ चपाटी इन आप बहुत इंजॉय कर रही है चले मैं भी जाता हूं और थोड़ा बहुत पानी का मजा लेता हूं यह देखके वह ऐसा लग रहा है गाड ने वही किसी को बचाया है डूबने से अब आई डूनों क्या है वह जाके देखता हूं वेल गाइस अभी आपने देखा के मेरे पीछे एक रेस्की हुआ है लाइफ गाड ने एक आत्मी को डूपते वे बचाया जो आदमी डूब रहा था वो बहुत ड्रिंक किया हुआ था उसने तो इसको होश नहीं है बट यहां के लाइफ गाड ने बहुत अच्छा काम करें वक्त रहते ही एक बंदे को बचा लिए तो हैच आप टो देम गाइस आप जब भी इस बीच पाया है या कोई भी बीच पे जाए तो किसी भी लाइफ गाड से थैंक्यों बार बोल देना क्योंकि बिचारे ने एक जन को सेफ किया इस बंदे ने अब यह अपनी डूटी करन एक है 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 तो मैं और हिना इना अब यहां पर जा रहें देखते हैं यहां से नजारा कैसे दिखता है बीच का वैल्ब यह बहुसे नहीं मेंको जाना है तो आब अच्छा लगा हो गई दिल की मुगात पूरी हो गई चलो वापी जाते हैं पीच पे आप जब भी कोई भी बीच के पास आते हो तो आपको यह हाट शेप वैट लब्स यह सब सीन सीनेरी रेट में बनी हुए आपको मिलेगी फ़ल यह सब तो होता रहेगा हीना का एक क्वेश्चन है हमारे लिए हीना क्या क्या क्वेश्चन है तो यह जन्डे का कानी ऐसा है कि जब बीचेस में पानी भर जाता है पूरी तरह से तो क्राउट को यह एंडिकेशन मिलता है यह सिग्नल होता है कि इसके आगया मद जाना डेंजर जोन है तो ये डेंजर जोन की जो बाउंडरी है बीचेस में ये सब फ्लैक वहां लगते हैं जब पानी पुरा भर जाएगा तो इसके आगे मज जाओ इसलिए जंडा लगा है तिक है याद रखना अब भी सब अब आपने हीना की मस्ती देखी तो मैं अभी आपके हीना के बारे में एक और फ़न फैक्ट बता देता हूँ जब मेरी हीना की शादी हुई थी तो मुझे पता था हीना जीनियस है आज उसने इसका सबूत दे दी जैसे आपने देखा हीना बीना सेंडल के पानी में मस्ती कर और भार निकलने के बाद इसने मुझे उस्में हानसर मीलगे ऐगा इस कारनामा के बाद मुझे इसा लग रहा है कि आज का मेरा यहां आना देन सफल हुआ और हीना के बारे में और और बार उसकी जी बचिछ फ mão शे बचावान कि यह ना फिर से पानी में उतर गई मस्तिकरने तो मिन्वाइल मैं आपको इस जगे का जोग्रीफिकल व्यू दे देता हूं याने जगे कौन सा है जैसे मैंने पहले भी मेंशन किया मेरा लास्ट व्लॉग था यहां पे बूट हाउस और बूट हाउस से नीचे ही रास्ता है यहां आने यह है गिरगाव चोपाटी बीच है मुंबई में और यहां से स्टार्ट होता है यहां तक यह एर इंडिया बिल्डिंग है यह यह है मरीन ड्राइफ जिसका वीडियो मैंने पहले बना दिया है आई बटन में लिंक दे दूँगा आप प्लीज वो मेरा वीडियो कर लेना हो गई मस्ती हो गई चलो और थोड़ा एक्स्प्लोर कर तो अपने पहले देख लिया यह गाड़ास कितना अच्छा गाम कर रहे हैं मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था कि यहां एक रस्क्यू हुआ है देल बना ओना मैटम अब और रहे है ऐसे से शेंट सब्सक्राइब कर रहे हैं तो मैं और हीना आगे बीच के एक्दम एंट पूशन पर मैं आपको बता देता हूँ एंड फुशन पे यहां क्या है बस बीच का एंड हो गया बीच का एंड में यह है यहां कुछ रिजॉर्ट है और यहां पर सब रेस्क्यू बोट है बीच का एंड यहां है वेल हमारे टेंड यहां है क्योंकि हमने प्याट किया था इंड से विजी वीदियो कॉल में ही ना मेरे हिसाब से मेहने में एक बार बीच वाक आट करते हो आपको बहुत सारे क्वेशन का आणसर मिल जाता है और आप एकड़म रिफ्रेश हो जाते हैं अंदर से यह जो आप टाय ट्रैक देख रहे हैं यह पेट्रोलिंग टीम की जीप का है तो मैं और हीना अब जा रहे हैं इस शेड वाली जेगे पर क्योंकि मैं और हीना काफी देर से धूप में गुम रहे हैं यह जब से बीच पर आई है किसी ना किसी के साथ वीडियो कॉल पर लगी हुई है आगे उसके बहुत सारे रिलेटव ऐसे जिन्होंने समंदर नहीं देखा रियल में तो फोच सब को आज समंदर दिखा रही हैं से चलो कोई नहीं अच्छी बात यह भी तो मैं और हीना आप च कि अच्छी ने जहाड लगा दिया यह जितना भी दूप में तो काले से काली तो होंगे नहीं और उल्टा लाल हो जाएंगे और कुप सुर्थी बढ़ जाएंगे और मैं इसे काला हूं दूप में और घूमा तो काला कोला हो जाओ तो फाइनली शेड में अग अच्छा कि तो इना का चैरा देखके आपको पता चलिया होगा इना का आज अवाटाइड हो चुका है क्योंकि मुझे लगता है आज हीना के अंदर का जो बच्चा बच्ची था वह भार निकल गया इसने बहुत मस्ती करी बहुत शराद करी अच्छी बात है यह तो यह सब कहने का त अगले वीडियो में इस मैं और हिन आपको अगले वीडियो में रिके तिल एक प्वाट रहे बहुत एल जो चलो तिल थैन बावाइं झाल झाल